हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. Last week हमने एक वीडियो अपलोड किया था Jamia Milia Islamia यूनिवर्सिटी के अंदर जो टीचिंग पोस्ट की वैकेंसीज निकली हुई थी उसके बारे में। तो बहुत सारे लोगों ने उस वीडियो को देखा होगा और वो भी अप्लाई करना चाहते हैं उन पोस्ट के लिए, लेकिन कुछ सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको नहीं पता कि application Form को कैसे फिल करना है। कुछ कैंडिडेट्स ने, कुछ सब्सक्राइबर्स ने हमारे कमेंट भी किए हैं, लेकिन मैं कुछ कमेंट्स का जवाब नहीं दे पाया, इसलिए स्पेशली मैंने उन्हीं कैंडिडेट्स के लिए ये वीडियो बनाया है जिनको डाउट्स आ रहे हैं, जिन्होंने अभी तक application Form फिल नहीं किया। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं डिटेल में आपको स्टेप बाय स्टेप Process बताने वाला हूं कि किस तरह से आप Jamia Milia Islamia यूनिवर्सिटी के अंदर जो टीचिंग पोस्ट निकली हुई हैं उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कैसे application Form फिल करना है और कैसे आप उसको सबमिट करवा सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस जानकारी को जानने के लिए तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल के कंटेंट को, चैनल की प्लेलिस्ट जो हमने बनाई हुई है उसको ज़रूर विजिट करें, क्योंकि बहुत सारा बेनिफिशियल कंटेंट यहाँ पर आपको मिलने वाला है। तो आइए ज़्यादा समय ना लेते हुए करते हैं आज का वीडियो शुरू। ये देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये application Form दिखा देता हूँ। कुछ इस तरह का application Form ये रहने वाला है। जिन कैंडिडेट्स का application Form अभी नहीं मिला, जिन्होंने download नहीं किया, उनको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप इसको download कर सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन चार से पाँच पेजेस का रहने वाला है। तो इस application Form को फिल करने के लिए सबसे फर्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको advertisement को अच्छे से रीड कर लेना है। जो PDF advertisement का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप वहां से download कर सकते हैं। उसमें फिर आपको आपकी जो क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से आपको उस पोस्ट को सेलेक्ट करना है जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। तो जब आपको वो कंफर्म हो जाएगा तब ये application Form फिल करने की बारी आपकी आएगी। तो इस application Form में सबसे ऊपर जो है एक परफॉर्मा दिया हुआ है। परफॉर्मा क्या है ये? ये वो परफॉर्मा है जो आप फ़ी पे करने के बाद जिसको आपको फिल करना है। इस परफॉर्मा के नीचे फिर application Form दिया हुआ है और उसके नीचे फिर आपका एक और इसमें application Form अटैच किया हुआ है जिसको भी आपको फिल करना है। तो एक एक करके मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम जो परफॉर्मा है ऊपर की तरफ उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इस परफॉर्मा को फिल करने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए? सबसे पहले आपको चाहिए advertisement नंबर एंड डेट। जिस advertisement के अगेंस्ट आप अप्लाई कर रहे हैं उस advertisement का नंबर आपको पता होना चाहिए। इसका जो नंबर था वो मैं आपको दिखा, दिखा दूंगा अभी, और वैसे बता भी देता हूँ। इसका नंबर था दो हज़ार बाईस स्लैश टू, मीन्स दो हज़ार बाईस की दूसरी advertisement है ये, ठीक है। तो ये रहने वाला है। Serial number and name of post, ये भी मैं आपको बता देता हूँ advertisement में दिखाकर।
ये देखिए, ये advertisement है जो जारी की गई है जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी की तरफ से। इसमें advertisement नंबर आप देख सकते हैं zero two slash two zero two two S, ठीक है। तो ये आपको वहाँ पे मेंशन करना है और जहाँ पे डेट है, डेट में आपको सात जून 2022 वहाँ पे मेंशन करना है उस परफॉर्मा के अंदर, ठीक है। उसके बाद उसमें लिखा गया कि serial number and name of post. Serial number and name of post क्या है, जैसे कि इसमें चार कैटेगरीज में इन्होंने पोस्ट को निकाला हुआ है या वैकेंसीज को नोटिफाई किया हुआ है। सबसे पहले है जामिया सीनियर सेकेंडरी स्कूल्स के अंदर जो वैकेंसीज है वो है। उसके बाद है जामिया मिडल स्कूल्स के अंदर जो वैकेंसीज हैं वो इन्होंने मेंशन की हुई हैं। उसके बाद है यहाँ पे Mushir Fatima nursery school, nursery schools के अंदर जो वैकेंसीज हैं वो है यहाँ पे। उसके बाद है बालक माता सेंटर। तो इस तरह से चार कैटेगरीज में वैकेंसीज को यहाँ पे निकाला गया है। तो इन चार कैटेगरीज में से किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट का सीरियल नंबर आपको यहाँ से पता चलेगा। ये सीरियल नंबर यहाँ पे दिए हुए हैं। उसका the name of the post दिया हुआ है। सपोज आपको अप्लाई करना है पीजीटी उर्दू के लिए या पीजीटी बायोलॉजी के लिए। अगर पीजीटी बायोलॉजी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो सीरियल नंबर हो गया two, name of the post हो गया यहाँ पे पीजीटी बायोलॉजी। तो ये आपको application Form में मेंशन करना है। या आपको टीजीटी के लिए अप्लाई करना है तो टीजीटी के लिए सीरियल नंबर होगा एट और नेम ऑफ द पोस्ट होगा टीजीटी केमिस्ट्री। तो इस तरह से आप उसको फिल कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं दोबारा से उस परफॉर्मा के ऊपर चले जाते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट में आप देखेंगे स्कूल या सेंटर, सेंटर। स्कूल में जैसे कि मैंने आपको बताया कि जामिया मिडिल स्कूल के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं या सीनियर सेकेंडरी स्कूल के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर नर्सरी स्कूल के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर जो बालक माता सेंटर है उसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो उसका नाम यहाँ पे आपको मेंशन करना है। नेम ऑफ द एप्लीकेंट आपको अपना नाम मेंशन करना है। Amount and date of deposit, जो एप्लीकेशन फ़ी आपको डिपॉजिट करनी है वो आपको नेट बैंकिंग के माध्यम से ही डिपॉजिट करनी है, न कि गूगल पे या किसी ऐप के माध्यम से आपको नहीं करनी। नेट बैंकिंग के माध्यम से जो नेफ्ट होता है, एन ई एफ टी, उसके माध्यम से आप फ़ी अप्लाई करेंगे। फ़ी भी मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको पे करनी है। ये देखिए, फ़ी अप्लाई करने के लिए, मैं फ़ी पे करने के लिए आपको advertisement को देखना पड़ेगा। तो उसके अंदर सबसे नीचे वाले पेज पे ये डिटेल दी गई है। ये name of the bank account दिया गया है, नेम ऑफ बैंक, किस बैंक में अकाउंट है जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी का, ब्रांच कौन सी रहने वाली है, ब्रांच कोड है, बैंक अकाउंट नंबर है, आईएफएससी कोड है, स्विफ्ट कोड फॉर इंटरनेशनल अगर ट्रांजैक्शन आपको करनी है तो ये स्विफ्ट कोड है, और एड्रेस ऑफ द बैंक ये है, फ़ोन नंबर। तो ये सारी डिटेल्स आपको मेंशन करके इस अकाउंट में जो है आपको एप्लीकेशन फ़ी पे करनी है, जो अकाउंट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है इसमें, ठीक है। और आपको ओनली थ्रू नेट बैंकिंग के माध्यम से ही करनी है। एप्लीकेशन फ़ीस आपको पता होना चाहिए, जैसे कि फाइव हंड्रेड रुपीज़ है फॉर जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए, टू फिफ्टी रुपीज़ है for S C S T candidates के लिए, और अगर वुमेन कैंडिडेट है या दिव्यांगजन है या पी डब्ल्यू डी जो कैंडिडेट्स होते हैं उनके लिए कोई भी फ़ीस यहाँ पे नहीं लगने वाली। तो इस तरह से इस अकाउंट में आपको फ़ी पे करनी है। जब आप फ़ी पे करेंगे तो एक ट्रांसैक्शन आईडी वहाँ पे जनरेट होगी है, जिसको हम यूटीआर यूनिक ट्रांसैक्शन रेफरेंस भी कहते हैं, वो वहाँ पे जनरेट होगा। आपके अकाउंट में आपको डिटेल उसकी मिल जाएगी, तो उसको आपको नोट डाउन कर लेना है और उसकी जो डेट है वो भी आपको नोट डाउन कर लेनी है। तो वो जो ट्रांसैक्शन आईडी होगी फिर वो application Form में आपको मेंशन करनी होगी, वो हम देख लेते हैं कैसे मेंशन करनी है। ये देखिए, जैसे कि मैंने बताया था अमाउंट मीन्स आपने 500 डिपॉजिट किया, ठीक है। डेट, जिस डेट में आपने डिपॉजिट किया वो आपका ईमेल आईडी होगा, आपका मोबाइल नंबर मेंशन करना है। यूजर्स बैंक, किस बैंक के माध्यम से आपने उसको अप्लाई किया है, एप्लीकेशन फ़ी को पे किया है। तो जैसे कि मान लो suppose H D F C bank में के माध्यम से आपने किया तो यहाँ पे H D F C bank आ जाएगा। जिस ब्रांच में आपका अकाउंट है उस ब्रांच का नाम यहाँ पे आ जाएगा। ट्रांसैक्शन नंबर या आईडी या रेफरेंस नंबर जो जनरेट हुआ है एप्लीकेशन फ़ी पे करने के बाद, तो वो उसको यहाँ पे आपको मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। उसका बाद डेट, किस डेट में आपने किया है एंड सिग्नेचर ऑफ एप्लीकेंट। तो ये सबसे पहला परफॉर्मा आप इस तरह से फिल कर सकते हैं। उसके बाद आता है application Form. Application Form में सबसे ऊपर यहाँ पे आपका पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ अटैच होगा। इसमें जो left hand right hand side है application Form के, यूटीआर नंबर या रेफरेंस नंबर जो आपने एप्लीकेशन फ़ी पे की थी वो ट्रांसैक्शन आईडी नंबर यहाँ पे मेंशन करना है और डेट मेंशन करनी है। कितनी फ़ीस आपने पे की है, अगर आपने फाइव हंड्रेड रुपीज़ किया तो फाइव हंड्रेड, और अगर आपने टू फिफ्टी की है तो टू फिफ्टी, और अगर आप वुमेन कैंडिडेट्स हैं या पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स हैं तो यहाँ पे आपको नोट एप्लीकेबल भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। नीचे वाला जो एरिया है इसको आपको कुछ नहीं करना है, ये फॉर ऑफिस यूज़ के लिए है। उसके बाद है कैंडिडेट्स का फुल नेम आपको मेंशन करना है, अपना नाम, advertisement नंबर जैसे कि दो दो हज़ार बाईस, डेट सात जून दो हज़ार बाईस, किस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है, टीजीटी सोशोलॉजी के लिए, टीजीटी बायोलॉजी के लिए, पीजीटी बायोलॉजी के लिए, किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है वो, स्कूल या सेंटर मींस मिडिल स्कूल के लिए अप्लाई किया है, नर्सरी के लिए या फिर बालक माता सेंटर के लिए अप्लाई किया है वो, आपके फादर्स या हस्बैंड का नाम आपको मेंशन करना है। उसके बाद आपका एड्रेस होगा, कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस या फिर परमानेंट एड्रेस, दोनों आपको मेंशन करने हैं। अगर दोनों सेम हैं तो आप सेम यहाँ पे लिख सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ होगी आपकी। उसके बाद है वेदर आप जनरल कैटेगरी से हैं, S C, S T, O B C किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो, मैरिटल स्टेटस आपको यहाँ पे डालना है अपना। उसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपको ने matric, senior secondary, B, B com, B S C, B, B tech, M M, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। इसके बाद आपका अगर एक्सपीरियंस है, अगर आप टीचिंग कर रहे हैं तो वो एक्सपीरियंस यहाँ पे मेंशन करना है कि किस पोस्ट पर आप अभी हैं, किस टाइम से किस टाइम तक का आपका एक्सपीरियंस है, क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपकी हैं और किस स्कूल में या किस इंस्टीट्यूशन में आप अभी पढ़ा रहे हैं, तो वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। कोई आपने रिसर्च वर्क या पब्लिश की है कोई बुक, तो वो अगर आपने की हुई है तो इस application Form के साथ उसको अटैच कर सकते हैं साथ में। उसके बाद अगर आप अभी एम्प्लॉयड हैं तो आपकी बेसिक सैलरी क्या है, लेवल ऑफ पे आपका क्या है, अलाउंसेज आपको कितने मिल रहे हैं, टोटल इन हैंड या टोटल जो पर मंथ आपको मिलती है वो कितनी है और नेक्स्ट इंक्रीमेंट आपका कब हो, होगा ये भी आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। उसके बाद अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो कितना टाइम आपको चाहिए ज्वाइन करने के लिए, जैसे कि वन मंथ का नोटिस पीरियड होता है कुछ के लिए, कुछ के लिए थ्री मंथ्स का होता है, तो वो यहाँ पे आपको मेंशन करना है कि कितने टाइम के अंदर आप ज्वाइन कर सकते हैं जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी को। Name of two referees, two referees means जिनके साथ आपने काम किया है, जिनके अंडर आपने काम किया है, जिनके अंडर आपने पढ़ाई की है, उन दो व्यक्तियों के नाम आप यहाँ पे लिख सकते हैं, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, किसी का नाम भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। उसका एड्रेस आपको मेंशन करना है और किस टाइम से किस टाइम तक आपने उनके साथ काम किया है या कब तक वो आपको जानते थे वो भी आपको मेंशन यहाँ पे करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको साइन करने हैं अपने नीचे। If employed remarks of forwarding authority attach separate sheet, अगर आप एम्प्लॉयड हैं तो जो फॉरवर्डिंग अथॉरिटी जैसे कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होता है कहीं से वो लेना पड़ता है, तो वो भी आपको इस फॉर्म के साथ अटैच करना है, ठीक है। इसके बाद आता है एक और यहाँ पे application Form के साथ एक अटैचमेंट रहने वाली है जिसमें आपको advertisement नंबर मेंशन करना है, डेट मेंशन करनी है, पर्टिकुलर सो मिस्टर आप अपना नाम यहाँ पे आपको लिखना है, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं ये भी आपको यहाँ पे मेंशन करना है। उसके बाद आपका correspondence address, contact number, name ये सारा एंटर करना है, date of birth, mother tongue क्या है या अदर लैंग्वेजेस अगर आप जानते हैं तो वो भी मेंशन करना है। फिर आपकी ये शॉर्ट इन्फॉर्मेशन है जो application Form के साथ आपकी जाएगी, जैसे कि टेंथ प्लस टू कहाँ से, किस बोर्ड से किया, किस ईयर से किया, किस डिवीज़न से किया, उसका डिटेल ऑफ वर्क एक्सपीरियंस, ये सारा जो है इस के अंदर मेंशन आपको करना है, ठीक है। और इसकी आठ कॉपीज़ जो है आपको application Form के साथ अटैच करके भेजनी है, एट कॉपीज़ इसकी होनी चाहिए। यहाँ पे आपको साइन करने हैं और किस डेट में आप इस application Form को भेज रहे हैं या किस डेट में फिल कर रहे हैं वो डेट यहाँ पे आएगी। एक्नॉलेजमेंट में क्या है, एक्नॉलेजमेंट में ये आपका जो है आप इसको फिल करके भी भेज सकते हैं या विदाउट फिल करे भी इसको भेज सकते हैं। ये application Form के साथ जाएगा। ये जो है यूनिवर्सिटी के अंदर जो जहाँ पे आप application Form डिपॉजिट करेंगे तो उनके लिए है। यहाँ पे आप अपना नाम, किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, किस सेंटर में किस स्कूल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, वो एडवर्टाइज नंबर, डेट, ये यहाँ पे आप लिख के भी भेज सकते हैं। अगर आपकी इच्छा है तो आप लिख के भेजिए, अदरवाइज़ आप ऐसे भी इसको सेंड कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे जो है सिग्नेचर ऑफ रिसीवर, मीन्स जहाँ पे आप इसको डिपॉजिट करवाएंगे वहाँ पे आपको इसको डिपॉजिट करवाना है और उसके साइन लेके रख लेने हैं। होप ये शायद ये वाला जो है एक्नॉलेजमेंट जो है ये आपको वापस आपको मिल जाएगी जब आप इस फॉर्म को वहाँ पे डिपॉजिट करवाएंगे। तो अब बात आती है कि application Form को डिपॉजिट कैसे करवाना है आपको, क्या आप स्पीड पोस्ट, कोरियर के माध्यम से इसको भेज सकते हैं। तो मैं कहूँगा कि आप जो है बाई हैंड जाके आप इसको वहाँ पे डिपॉजिट करवाइए। बाई हैंड मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं advertisement में एक लिखी हुई स्पेशल इंस्ट्रक्शन आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, जब आप advertisement नंबर देखेंगे तो इसमें स्पेशली मेंशन किया गया है कि ये 6 जुलाई 2022 तक application Form पहुंच जाना चाहिए इस दिए गए एड्रेस पे, ठीक है। और टाइमिंग भी यहाँ पे लिखी गई है कि 10 सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक के बीच आपका आना चाहिए। उसमें साथ में लिखा है कि लंच ब्रेक होता है 1 से 2 के बीच और फ्राइडे को होता है 12 से 2 के बीच। मींस इस टाइमिंग के बीच वो आपका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं करेंगे, इसलिए कोई कोरियर के माध्यम से अगर आप भेजेंगे या स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजेंगे तो हो, हो सकता है कि वो इस टाइम के दरमियान वहाँ पे पहुँचे और आपका application Form इधर उधर डाल के आ जाए। तो इसलिए आपको बाई हैंड जाके इस फॉर्म का आप डिपॉजिट करवाइए और जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप है वो आपको वहाँ से मिल जाएगी कि आपने application Form डिपॉजिट करवा दिया है। और अगर आपकी कोई मिस्टेक होगी भी application Form में तो हो सकता है कि जब आप उसको डिपॉजिट करवाने जाएं तो वहीं पे वो चेक हो जाए और वहीं पे वो करेक्ट हो जाए। तो ये बेसिकली मैंने आपको बता दिया है पूरी Process के बारे में कि कैसे आप अपना, अपना application Form फिल कर सकते हैं और कैसे उसको डिपॉजिट करवा सकते हैं। फिर भी आपका कोई डाउट रह गया है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। कोशिश मेरी यही रहती है कि आपके कमेंट्स का आंसर जल्दी से जल्दी करूं, लेकिन कई बार पॉसिबल नहीं हो पाता, तो उसके लिए सॉरी। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। एक ऐसे ही नए वीडियो नए कंटेंट में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।